नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल होम साइंस में, जिसमें मैं आज आप सबको पढ़ाने वाली हूँ M A first year home science. जी हाँ बच्चों, M A first year home science है और आप सबका पेपर टू childdevelopment बाल विकास के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों, जैसा कि आपने देखा कि childdevelopment में आज हम लोग अवस्थाओं की विशेषताएं के बारे में जानेंगे कि जो विकास की विभिन्न अवस्थाएं होती हैं, जैसे शैशवावस्था, बाल्यावस्था, और इन्हीं अवस्थाओं में से जो विशेषताएं पाई जाती हैं, जन्म से पूर्व की अवस्थाएं और जन्म के बाद की अवस्थाएं, इनमें जो जो विशेषताएं पाई जाती हैं उन्हीं विशेषताओं को हम लोग शॉर्ट में जानेंगे। यदि आप सबसे प्रश्न बनता है शॉर्ट में लिखिए कि जो विकास की अवस्थाएं हैं, सभी विकास की अवस्थाओं को, अवस्थाओं की विशेषताएं बताइए, तो आप किस तरह से लिखेंगी इसे जानने के लिए बच्चों पूरा वीडियो देखना, और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। और और बच्चों आप सबसे हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सबको यदि वीडियो पसंद आ रहा है तो ज़रूर लाइक किया करें। अब हम लोग आगे देखते हैं क्या है हमारा विकास की अवस्थाओं में जो विशेषताएं पाई जाती हैं वो सारी विशेषताएं क्या क्या हैं। तो बच्चों जैसा कि आप सबको पता है समय है दो बज रहे हैं, तो सब लोग वीडियो को शेयर करें और जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप सब मुझसे जुड़ेंगे उतना ही मैं प्रयास करती रहूँगी कि आप सबके लिए लाइव क्लास अटेंड करूँ। तो आगे बढ़ते हैं बच्चों, क्या है हमारा प्रश्न कह रहा है गर्भस्थ शिशु से लेकर परिपक्वता के बीच कई अवस्थाएं होती हैं, ये तो आप सबको पता है। जन्म से पूर्व के लिए इससे और जन्म के बाद तक की बहुत सारी आवश्यकताएं होती हैं परिपक्वता तक की, और इनकी कुछ विशेषताएं होती हैं जिनका हम लोग विवेचन करेंगे। ऐसे भी प्रश्न बन सकता है और ऐसे भी प्रश्न बन सकता है कि विभिन्न अवस्थाओं की विशेषताओं के बारे में लिखिए। तो बच्चों किस तरह से लिखेंगे, आगे बढ़ते हैं। जो बालक के विकास को भिन्न भिन्न अवस्थाओं में बांटा जा सकता है, गर्भस्थ शिशु से लेकर परिपक्वता के बीच कई अवस्थाएं होती हैं और इनकी कुछ विशेषताएं भी होती हैं। ये अवस्थाएं निम्न हैं। सबसे पहली अवस्था है बच्चों गर्भकालीन अवस्था। जी हाँ, जो गर्भकालीन अवस्था होती है उसमें क्या होता है, या गर्भाधारण से जन्म तक की अवस्था होती है। आप सबको पता होगा गर्भकालीन अवस्था कौन सी अवस्था होती है, ये गर्भाधारण से जन्म तक की अवस्था होती है। अन्य अवस्थाओं की अपेक्षा इस अवस्था में विकास की गति तीव्र होती है। जब गर्भकालीन विकास जो होता है बहुत तीव्र गति से होता है, क्योंकि बच्चों देखो एक जायगोट सेल अर्थात एक सेल जो सुई की नोक के जितना रहता है और वो नौ माह में कितना बड़ा हो जाता है। तो कह सकते हैं कि नौ माह में कितना डेवलप होता है, और इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि गर्भकालीन अवस्था में सबसे तीव्र गति से विकास होता है। आगे है, इस अवस्था में अधिकांश विकास शिशु के शरीर से में होते हैं।
सॉरी बच्चों, अधिकांश इस अवस्था में जो विकास होता है वो शिशु के शरीर में होते हैं। इस अवस्था के विकास प्रक्रियाओं का अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से तीन उप अवस्थाओं में बांटा गया है। जो गर्भकालीन अवस्थाएँ होती हैं इन्हें तीन अवस्थाओं में बांटा गया है। एक है बीजावस्था, दूसरा है भ्रूणावस्था, तीसरा है गर्भस्थ शिशु की अवस्था। तो देखते हैं इनके बारे में विस्तार से जानने की कोशिश करते हैं। तो जो बीजावस्था होता है बच्चों, यह गर्भाधारण के दो सप्ताह की अवस्था होती है। जब गर्भाधारण होता है उस समय से लेकर दो सप्ताह की अवस्थाएँ क्या कहलाती है, बीजावस्था कहलाती है। इस अवस्था में शिशु का आकार अंडानुमा होता है, जिससे बाहर कोई विशेष परिवर्तन नहीं दिखाई देता है और क्या होता है, अंदर कोष्ठ विभाजन की क्रिया चलती रहती है। जो कोष्ठ विभाजन होता रहता है, जिससे सेल विभाजित होते रहते हैं, इनकी प्रक्रिया तो अंदर चलती रहती है, किंतु बाहर से ये पता नहीं चलता है कि महिला प्रेग्नेंट है। ओके, लगभग दस दिन तक माँ में इसे कोई आहार प्राप्त नहीं होता। दस दिन तक माँ के द्वारा इसे जो जायगोट सेल बनता है, जो स्पर्म जाता है, वो उसे कोई आहार नहीं मिलता है। बाद में यह गर्भाशय की दीवार से जुड़ जाता है। जब ये दस दिन के बाद या गर्भाशय की दीवार से जैसे ही बच्चा जुड़ जाता है, ये कोशिका जुड़ जाती है, तो वहाँ से उसे माँ के आहार लेने लगते हैं। माँ से आहार जो लेने लगते हैं, अर्थात जो माँ के द्वारा आहार ग्रहण किए जाते हैं वो शिशु को लगने लगते हैं। नेक्स्ट है हमारा भ्रूणावस्था। गर्भकालीन अवस्था में यह दो सप्ताह से आठ सप्ताह तक की अवस्था होती है। इस अवस्था का जीव भ्रूण कहलाता है। इस अवस्था में शरीर के मुख्य अंगों का निर्माण होता है। जी हाँ बच्चों, जो शरीर का मुख्य अंग, अंग होता है उनका निर्माण भ्रूणावस्था में होता है। आप सब जिन बच्चों ने उस वीडियो को नहीं देखा है विकास की अवस्थाओं वाला, वो जाकर के देख सकते हैं चैनल पर, और हमने इस डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखा है, वहाँ से भी दे सक, देख सकते हैं। क्योंकि विकास की अवस्थाएं जो जन्म से पूर्व की हैं, जो जन्म के बाद की हैं, इनके बारे में आप सब बहुत अच्छे से जानने का प्रयास करें, क्योंकि आपका पेपर ही बाल विकास है, तो ये नॉर्मली आप सबको याद होना चाहिए। तो क्या होता है बच्चों, भ्रूणावस्था में शिशु के शरीर का जो मुख्य अंगों का निर्माण होता है। नेक्स्ट है बच्चों, गर्भस्थ शिशु की अवस्था। क्या है बच्चों, गर्भस्थ शिशु की अवस्था यह आठ सप्ताह के जन्म से पूर्व तक की अवस्था होती है। जब बच्चा आठ सप्ताह का हो जाता है उसके बाद से लेकर जन्म के पहले तक की अवस्थाएँ क्या कहलाती हैं, गर्भस्थ शिशु की अवस्थाएँ कहलाती हैं। यही सब इसकी विशेषता है जो इसके बारे में बता रहे हैं। ओके, भ्रूणावस्था में जिन अंगों का निर्माण होता है, जो भ्रूणावस्था होता है, जिन अंगों का निर्माण होता है उन्हीं अंगों का विकास इस अवस्था में होता है। इस अवस्था में गर्भस्थ शिशु के सभी अंग जैसे हृदय, फेफड़ा आदि कार्य करने लगते हैं। याद कर लेना कब हृदय फेफड़ा कार्य करने लगता है, तो गर्भस्थ शिशु की अवस्था में। ओके।
सॉरी बच्चों, गर्मी बहुत है, आप सब भी पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। तो नेक्स्ट हमारा दूसरा शैशवावस्था। पहला था हमारा गर्भकालीन अवस्था, दूसरा है शैशवावस्था। शैशवावस्था में क्या होता है बच्चों, यह जन्म से चौदह दिन की अवस्था होती है। जब बच्चा जन्म लेता है उस समय से लेकर चौदह दिन तक की अवस्था ये क्या कहलाती है, दो वीक की अवस्था क्या कहलाती है, दो सप्ताह की, यही शैशवावस्था कहलाती है। इस अवस्था के शिशु को नवजात शिशु कहते हैं। इस अवस्था में बालक को पूर्णतः नए वातावरण में समायोजन करना पड़ता है। बचपनावस्था बच्चों, तीसरा है हमारा बचपनावस्था। इस अवस्था में दो सप्ताह से दो वर्ष की अवस्था होती है। इस अवस्था के प्रारंभ में बालक असहाय होता है और पानी अपनी आवश्यकताओं के लिए दूसरों पर निर्भर होता है। जो बच्चा होता है बचपनावस्था में, वो अपनी आवश्यकताओं के लिए दूसरों पर निर्भर होता है, किंतु विकास के साथ साथ उसकी मांसपेशियों पर नियंत्रण बढ़ता जाता है और आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर होता जाता है। फलस्वरूप यह भी स्वयं खाने, खेलने, चलने, बोलने जैसे व्यवहार सीख जाता है। कौन बच्चा। उसके बाद बाल्यावस्था आता है बच्चों। बाल्यावस्था का काल तीन वर्ष से लेकर बारह वर्ष तक माना जाता है, परंतु विकासात्मक मनोविज्ञान में अध्ययन की सुविधा के लिए इसे दो भागों में बांटा गया है। तो नेक्स्ट हमारा बच्चों पूर्व काल, पूर्व बाल्यावस्था। बाल्यावस्था को दो भागों में बांटा गया है। किसने बांटा? मनोवैज्ञानिकों ने। तो हम देखते हैं, पहला है पूर्व बाल्यावस्था। पूर्व बाल्यावस्था दो वर्ष से छह वर्ष तक की मानी गई है बच्चों। इसके बाद है उत्तर बाल्यावस्था, सात से बारह वर्ष की अवस्था को उत्तर बाल्यावस्था मानी जाती है। यह अवस्था बहुत महत्वपूर्ण होती है बच्चों। इसमें बालक अपने बाह्य परिवेश में समायोजन स्थापित करने की कोशिश करता है। जो बाहरी परिवेश होता है बालक का, उनसे समायोजन स्थापित करने की कोशिश करता है, अर्थात उनसे घुलने मिलने और उनसे दोस्ती करने की कोशिश करता है। उसमें जिज्ञासा तथा सामूहिकता की प्रवृत्ति जागृत होती है। इसके कारण उसे सामूहिक भावनाओं का उदय होता है और वह घर के वातावरण से ऊपर उठकर बहिर्मुखी प्रवृत्तियों का प्रदर्शन करता है। नेक्स्ट हमारा बच्चों फाइव नंबर वयं संधि की अवस्था। वयं संधि की अवस्था क्या है? वय संधि की अवस्था को बाल्यावस्था तब तथा किशोरावस्था को मिलाने वाली अवस्था कहा जाता है। बाल्यावस्था तथा किशोरावस्था को मिलाने वाली अवस्था कहा जाता है। किस, किसे? वय संधि की अवस्था को। यद्यपि इस अवस्था का क्षेत्र छोटा होता है, फिर भी यह क्रम महत्वपूर्ण नहीं है। इसके सबसे, इसकी सबसे बड़ी विशेषता काम शक्ति का प्रथम उदय तथा एतदजन्य इंद्रियों में विकास का होना पाया जाता है। चूँकि व्यक्तिगत एवं व्यक्तिगत एवं शारीरिक विभिन्नता के कारण भिन्न भिन्न व्यक्तियों में काम शक्ति का उदय कम होता है। इसका कुछ निश्चित पता नहीं लगाया जा सकता काम शक्ति का, क्योंकि इस अवस्था में होने वाले परिवर्तनों के कारण बालक अपने सामाजिक नियंत्रण को खो बैठता है बच्चों। और बालिकाओं में भी यह अवस्था 11 से 13 वर्ष के बीच की अवस्था होती है तो शुरू होती है। उसके बाद आता है किशोर अवस्था। जी हाँ बच्चों, मानव विकास में इस अवस्था का सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। इस इस अवस्था के बारे में आप सब विस्तार से जान लेना, क्योंकि यह अवस्था बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। हो सकता है आपके पेपर में भी आ जाए। तो बच्चों, इसी से, इसी में मनुष्य आगे चलकर क्या बनेगा निर्भर करता है। यह अवस्था तेरह से इक्कीस वर्ष की अवस्था होती है। इसी काल में जो विशिष्ट परिवर्तन होते हैं उन्हें ध्यान में रखकर इसे दो भागों में विभक्त किया गया है। तो पहला है बच्चों पूर्व किशोरावस्था और दूसरा है उत्तर किशोरावस्था। पूर्व किशोरावस्था में क्या होता है, वह संधि के बाद सोलह वर्ष तक की अवस्था में दो प्रकार के विकास स्पष्ट दिखाई पड़ते हैं। पहला है बच्चों कामुकता का विकास, दूसरा है सामाजिकता का विकास। इन दोनों विकास में कामुकता का विकास सामाजिक और विकास प्रभावी होता है और कामुकता के आगे किशोर सामाजिक नैतिकता भूल जाता है। उसके बाद है बच्चों यह मानसिक क्रांति की अवस्था है। कौन सी अवस्था? शैशवावस्था मानसिक क्रांति की अवस्था होती है और इसमें संवेगात्मक तनाव इतना तीव्र होता है क्योंकि बच्चों क्षणिक मात्र में आप सब जो शैशवावस्था में शैशवावस्था में जिसकी स्थिति है उसे बहुत जल्दी ही क्रोध आता है और संवेग बहुत जल्दी उत्पन्न होता है। किशोरावस्था कामुकता के जागरण, संवेगात्मक अस्थिरता, विकसित सामाजिकता, कल्पनाशीलता आदि की अवस्था कही जाती है। इसमें क्या होता है बच्चों, इसमें बालक व बालिकाओं में घोर मानसिक परिवर्तन होते हैं। उनके संवेगात्मक, सामाजिक तथा नैतिक जीवन का स्वरूप ही बदल जाता है। उनके हृदय में स्फूर्ति का जोश भर जाता है। वे कुछ कर सकने के लिए कुछ तैयार हो जाएं, तैयार हो जाते हैं। कामेच्छा के कारण यह अवस्था अत्यंत प्रिय तथा आकर्षक होती है। I hope आप सबको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद सेवन नंबर है, यह अवस्था 21 से 40 वर्ष तक की मानी गई है। जी हाँ बच्चों, ये जो प्रौढ़ावस्था है 21 से 40 वर्ष की अवस्था को कहा जाता है। इस अवस्था में मनुष्य महान उपलब्धियों की तरफ अग्रसर होता है। वह जीवन की जो विविध परिस्थितियों का समायोजन स्थापित करके योग्य कुशल नेता, प्रशासक, कवि, लेखक, डॉक्टर, इंजीनियर आदि बनता है। उसका ज्ञान सॉरी बच्चों, उसका ज्ञान परिपक्व होता है। उसके बाद हमारा मध्यावस्था होता है। इस अवस्था को इकतालीस से साठ वर्ष की अवस्था मानी गई है। इसमें मनुष्य अपने पूर्व काल के जीवन के अनुभव को व्यवहारिक जीवन में उतारना चाहा, जो उनका व्यवहारिक जीवन था उसमें उतारना चाहते थे। इसी अवस्था में स्त्री पुरुष में संतान उत्पन्न करने की क्षमता समाप्त हो जाती है। यह जीवन के प्रति तटस्थ हो जाता है। उसमें शारीरिक हास की शुरू आस भी शुरू हो जाता है। व्यक्ति की रुचियों में परिवर्तन आता है और यह यथार्थवादी हो जाता है। इस अवस्था में आकार इंद्रियों के शिथिल हो जाने के कारण एकांतवादी, सुखी तथा शांतिमय जीवन व्यतीत करने चाहता है। सामाजिक बंधन के प्रति उनकी आस्था मजबूत हो जाती है। क्या होता है बच्चों, उनकी आवास जो मध्यावस्था में उनकी जो आस्थाएं होती हैं सामाजिक, वो मजबूत हो जाती हैं और आध्यात्मिक के प्रति उनके हृदय में रुझान यहीं से पैदा होने लगती हैं। यह अवस्था मनुष्य को सांसारिक विलगाव की तरफ ले जाता है। और उसके बाद है वृद्धावस्था बच्चों, यह जीवन के विकास की अंतिम अवस्था होती है। इसमें आकार मनुष्य की अत्यंत निष्प्रिय हो जाती है। यह आवश्यकता या अवस्था मृत्यु प्रयत्न चलती रहती है। जीवन के जीवन साथी के बिछुड़ जाने के कारण नैराश्य का भाव बना रहता है। शारीरिक तथा मानसिक शक्तियों का ह्रास इस अवस्था में बहुत तेजी के साथ होता है। शारीरिक परिवर्तन के साथ ही साथ घोर मानसिक परिवर्तन दिखाई पड़ता है। I hope आप सबको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय माता रानी।